आज बनाने जा रहा हूँ chilli chicken होम स्टाइल। ये मैंने थाई ली है, उसको मैंने ये छोटे छोटे पीसेस में काट लिया है। इस छोटे छोटे पीसेस में काट के अब मैं इसको मैरिनेट करूँगा। मेरे पास ये स्वीट पेपरिका है, ये मैं स्वीट पेपरिका के, के साथ मैं मैरिनेट कर रहा हूँ इसको। आप चाहें तो आप देगी मिर्च से भी कर सकते हैं। इसके बाद मैं इसके अंदर डालूंगा गार्लिक पाउडर, क्योंकि गार्लिक पाउडर भी हर किसी के पास आज की तारीख में अवेलेबल रहता है। यह है white pepper, salt according to your taste, cornflour. ये एक अंडा लिया है मैंने, ये फुल एग है, और ये थोड़ा सा मैंने बेकिंग पाउडर डाला है इसके अंदर। मेरे पास सोया सॉस अवेलेबल है तो इसलिए मैं थोड़ी सी सोया सॉस भी डाल रहा हूँ। आप चाहें तो आप अवॉइड कर सकते हैं। हाँ, अगर आपके पास घर पे वाइट वाइन है तो आप वाइट वाइन भी डाल सकते हैं इसके अंदर, उससे इसका फ्लेवर और ज़्यादा एनहेंस हो जाएगा। अब इसको मैं मैरिनेट करके तकरीबन एक घंटे के लिए छोड़ दूंगा। ये देखिए हमारा जो है ये चिकन जो है मैरिनेट हो चुका है। ये देखिए इसको एक घंटा हो चुका है मैरिनेट हुए हुए, और अब हम इसको फ्राई करेंगे। ये हम अब चिकन को हम फ्राई कर रहे हैं, जो मैंने तकरीबन एक घंटे के लिए मैरिनेट करके रखा था। इसको फ्राई करने का जो टेम्परेचर है वो एक सौ पचास से एक सौ अस्सी डिग्री तक होना चाहिए। मैंने इसमें थाई का यूज़ किया है, आप चाहे तो इसको ब्रेस्ट से भी बना सकते हैं। अब ये हमारा जो चिकन है वो हाफ डन हो चुका है, मैं इसको निकाल रहा हूँ और हम इसको दोबारा फ्राई करेंगे जब हम सॉस बनाने के बाद। ये देखिए ये हाफ फ्राई हो चुका है। अब मैं इसकी सॉस बनाऊंगा और उसके बाद सॉस बनने के बाद इसको मैं दोबारा रीफ्राई करूंगा। जो है chilli chicken की सॉस बनाने जा रहे हैं, उसके लिए मैंने ऑयल लिया है, थोड़ा सा ऑयल डाला है, और अब मैं इसके अंदर सबसे पहले डालूंगा चॉप गार्लिक, चॉप जिंजर। जितना आप गार्लिक डालें उस उससे आधा आप जिंजर का यूज़ करें, और इसको हमें ब्राउन नहीं करना। अब मैं इसके अंदर डालूंगा सबसे पहले ये डाइस्ड अनियन और डाइस्ड कैप्सिकम है। अब हम इसके अंदर डालेंगे ये डाइस्ड ग्रीन चिली है और ये रेड चिली है, केचप, थोड़ा सा soya sauce, salt to taste, white pepper.
ये मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया इसके अंदर। अब हम इसके अंदर क्या करेंगे, अब हम हम जो है पहले अपना चिकन को दोबारा रीफ्राई करेंगे। ये देखिए हमने चिकन को रीफ्राई कर लिया है और अब मैं इसको सॉस में डाल दूंगा। सॉस में डाल दिया मैंने इसको। अब इसको टॉस करना है हमें। अब हम इसके अंदर थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर डालेंगे। ये मैंने कॉर्नफ्लोर डाला है। गैस को मैंने स्पीड में किया because Chinese needs stir frying. इसके अंदर मैंने ये अनियंस हैं। ये हमारा chilli chicken dry ready है सर्व करने के लिए। और लास्ट में विनेगर नहीं डाला मैंने इसके अंदर, उसकी जगह मैं नींबू डाल रहा हूँ खटास के लिए। नींबू हमेशा लास्ट में ही डालें, वरना नींबू से कड़वापन आ जाता है। ये हमारा dry chilli chicken ready है। अब हम इसको गार्निश करेंगे स्प्रिंग अनियन के साथ। Our chilli chicken is ready, जो कि लिमिटेड आइटम से बना हुआ है। आप इजीली इसको घर पे बना सकते हैं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.